दोस्तों नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है धर्म विजारवाल और यह है संदीप मेश्वरी और विवेक बिंद्रा जैसा कि आज की खबर के थमनी जैसे आपको पता चल गया होगा कि आज हम इन दोनों महांदुरंदरों के बारे में बात करने जा रहे हैं तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हैं आज के टाइम में शोशल मीडिया एक ऐसी जगा है जो किसी को भी रातो रात सूपर स्टार बनाएती है तो बहुत से लोगों को रातो रात सूपर स्टार से बिखारी तक बना दिया है कुछ भी हो शोशल मीडिया रातो रात आपको कई बार सातों आसमान तक पहुचाए था और कई बार ऐसा भी हुआ है कि बड़ी-बड़ी कम्पनिया, बड़े-बड़े लोग इसी शोशल मीडिया के वेज़े से बरबाद भी हो गए है दोस्ते एक जमाना था जब लोग तलवार लेकर हाथों में भाले लेकर लड़ा करते थे आज एक ऐसा जमाना आगे है जब लोग शोशल मीडिया पर लड़ते हैं और अक्सर आम जंता उसका मज़ा लेती है ऐसे कुछ हो रहा हमारे ये दोनों धुरंदरों के वेपर साथ जो संदीब मेश्वरी और विवेक बिंदरा है इन दोनों के कंट्रोवर्सी चल रही है आज कल शोशल मीडिया पर आप सभी को पता है और दोनों एक दूसरे के उपर ऐसा बरस रहे हैं कि पूछ मत एक के बाद एक वीडियो दूनों निकाल रहे हैं बहुत सारे यूटूबर्स ने इनके पर वीडियो बनाई है तमाम खबरों में चैनलों में आज के टाइम में विवेक बिंदरा और संदीब मेश्वरी इन दोनों का मुद्दा चाया हुआ है इसके पिंचे क्या गारण है यह तो आगे आपको पता ही चली जा गए वीडियो में परन्तों आज का जो में टोपिक हो यह है दोस्तों कहानी क्या है आपको शुरू से बताता हूं दरसल में आज से लगबग नो दिन पहले संदीब महिश्वरी जी ने एक वीडियो जारी करी इस वीडियो में उन्होंने दो लड़कों का एक इंटर्वी था जो अपने स्टूडियू में ने लिया वा था जो उन्होंने बताया था और इस वीडियो में जो उन्होंने प्रोड़क्ट जो बता रहें कि ऐसा है मतलब लगी करना पड़ेगा यह तो मिल जाएगा बिजनस इखने को मिल जाएगा और यह एक्पेक्टेस्ट थी उसको लेकर एंडर जो को लेकर लेकर अच्छलों कुछ भी नहीं था उसमें सब फेक था सब कितने पैसे आप यह कहना चाहरे हो कि आपको समझ आ गया कोर्स लेने के बाद कि आप बेवकू बन गए हो अब औरों को बेवकू बनाओ तो पैसा आएगा बिलकुल बिलकुल तो होता हुआ है कि वह चाहते है कस्टमर को जह से मिलो किसी भी तरह बड़े लेवल पे गेम चल हो रहा है यहां पर जो पेरेंट्स है उनकी उपर प्रेशर आ रहा है रेलेटिव का कि आपका जो बच्चा है जो अभी कुछ नहीं कर रहा है उसको जोई करवा दो तो उसकी लाइव सेट हो जाएगी तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा इस वीडियो के अंदर एक बिजन आजाता है और ऐसा हिंदुस्तान में होता भी यह लोग करते हैं एमलम बहुत सारे लोगों को पता है इसके बारे में और जिनको नहीं पता हुंको बता भी देते हैं मल्टी लेवल मार्केटिंग यानि इसमें आप जब जोईन करते तो आपके 10 रुपे की चीज 100 रुपे म जिनको हम भी बेकूब बना सकें उसके बदले में इनको कमिशन भी देते तो यह यह मेंबर बनाना की तरकी स्कीम होती है जिसमें एक पिरामेट टाइप में मेंबर बनाए जाते हैं जो उपर के लोग होते इसका अक्सर मेलम के अंदर वोता पैसा कमाते पर नीचे के लोग अक्सर बरबाद होते हैं तो इस तरह के बिजनेस चल रहा है और जो की अगर देखा भी जाये तो हिंदुस्तान के नदर बहुत प्रचलित है बहुत सारे लोग इस स्कैम से के शिकार भी हुए है और अक्सर लोग MLM का नाम सुनते भाग भी आते हैं और शायद हिंदुस्तान में कोई असा अदमी नहीं है जो MLM का शिकार ना हुआ हो या उसके पास कोई इसका रिष्टेदार भाई बंदू MLM का प्लान उसके पार ना लिक्या है हो खेद यह देख MLM के बात है जीनिके बात की होगा शंदिप पोश्ट करी तो इस विडे smells अधर उसर बड़ी खास बात यह थि जिंह धी कि उन्होंगोने इस एंक हाथ बोली के बात करी थी यह अन्होंने पर पास दिन बाद संधिप महिश्वी जिसका नाम था stop scam stop scam business तो इस तरह कि उन्होंने पोस्ट करी जिसके बाद संदीव मेशवरी जी के वीडियो डालने के बाद विवेक बिंदरा जी ने लग मुल साद आठ दिन पहले एक फिर दुबार एक उन्होंने एक वीडियो पोस्ट करी इस वीडियो के अंदर विवेक जी ने कई बार संदीब मेश्वरी को धंकी दिये दंकी मतलब क्या उन्होंने बताया कि अंदर में क्या उर्वन देखना तुम्हे पता चल जाएगा इस तरह के उन्होंने बहुत साई शब्दी उसके हैं क्या कुछ का आता है उन्होंने इस व स्कैम का मीनिंग क्या होता है स्कैम का मीनिंग क्या होता है डेफिनेशन जानते हैं स्कैम स्टॉप स्कैम बिजनिस क्या है फिनांशल स्कैम है किस तरीके का स्कैम है भाई आपको समझा देता हूं आपने मेरे फिनांशल रिगॉर्ड जाके चेक किये साथ मैं आपने देखा कंट्रोल चेक कौन कर रहा है एक एक करके आपसे पूछता हूँ सवाल मैं और आपसे सवाल पूछता हूँ मुझे पता अब आप जवाब देना शुरू करेंगे और आपसे रोज सवाल करूँ आप पहला चीज सबसे पहली चीज आपको जूट नहीं लिखना चीए था कि आपको किसी ने लीगल नोटेज भेजा या पर कोट केस किया एक हफते के अंदर कुछ ऐसा करने वाला हूँ कि अपने आप आपको समझ में आएगा कि आपने क्या गलती किया पहले दूसरी साइट पूछ लेते हैं तो दोस्तों जैसे कि वीडियो वीवेक बिंदरा जी ने डाला था और उन्होंने कहा कि हम कोई किसरा का स्कैम नी करते हैं हम लोगों को फ्री ओफकोस चीज़े देते हैं और बहुत सारी चीज़े नहीं बात में बोली संदीप महिश्वजी जी के लिए बोला कि भी या उनको हम एक अफ्ते कंदे दिखाएंगे हम क्या करने वाले हैं और जैसे कि मैंने आपको बताया जब संदीप महिश्वजी ने ये वीडियो पोस्ट की थी उसके बाद उन्होंने कुछ कम्मुनिटी पोस्ट भी डाले थी जिसमें उन्होंने लिखा था कि विवेक बिंदरा जी के लोग उनके घर गए और उनके टीम को प्रेशर बनाया जा रहा कि उनको ये वीडियो डिलिट करने के लिए और कई तरह के लोग उनको फोन कर रहे हैं धमकिया दे रहे हैं इस तरह के एक पोस्ट उन्होंने डाली थी दोस्तों कॉम्मुनिटी पोस्ट में विवेक बिंदरा के लिए उन्होंने बकायदा एक लिखा कि 50 रुपे का कंगा किसी को बेचना स्कैम नहीं है परन्तु 50 रुपे कंगा किसी गंजे को बेच रहा है और वो भी ये कहके कि इस कंगे को अगर आप यूज करते हैं तो आपके बाल आ जाएंगे और 50 रुपे कंगा को अगर 50 पाचास हैयार का बेच जाता है तो वो एक स्कैम है इस तरह की कॉम्मुनिटी पोस्ट डाली उन इसके रिप्लाइ में विवेक बिंदराची ने वीडियो डाली ती जिसमें उन्होंने का कि हम लोग बिजनस कर रहे हैं और बिजनस करना कोई गलत काम नहीं है वह जो संदीव मेश्र जी है वह भी बिजनस करते हैं वह भी अपनी 20-20 रुपे की एक एक फोटो बेसते हैं औ और एक-एक मीटिंग के वह भी 20-20 रुपे लेता है अगर कोई इनके ओफिस में इनसे मिलने के लिए आता है तो 9-9 रुपे लेते हैं ऐसा इलजाम उन्होंने भी लगाया है फिलाद हो यह रहा है कि इदर से संदीव मेश्र बिजनस को पर इलजाम लगा रहे हैं एक दूस संदीव मेश्र बिजनस की पॉल खोल रहे हैं उल्टा सिधा एक दूसरों कह रहे हैं और इन सब चीज़ों में मज़ा ले रहे हैं आम जंता खेर इसके बाद आज एक मज़े के बात यह हुई है आज संदीव मेश्री ने फिर एक वीडियो पोस्ट किया है जिस वीडियो के सब इसको रिपोर्ट करें उन्हेंने कुछ RBI की गाइडलाइन भी दिखें कुछ लोग दिखाएं उसके भी वीडियो के बात बताईए जब वीडियो अपलोड हुई कितनों को समझा है था मैं किसके बारे में बात कर रहा हूं बहुत कम लोगों को अगर वो कुछ नहीं करते हैं चुप चाप बैठे रहे थे तो दो दिन में सब भूलबा जाते हैं खतम हो जाते हैं मतलब एक टीचर है जो क्लास मे सामने ख़िए और कि बोल रही है तो में से किसी एक दूरी करी है और एक बच्चा ख़ड़ा हो सब्सकिपे इन्सान थो यह अपने नाम क्या क्या लगाते हैं डॉक्टर जब यहां पर यह आये थे तो मुझे लगाते डॉक्टर है लिए गया है लें जो कल वीडियो में आया है ये इसने आखरके एक बार नहीं बार बार मुझे धंकिया दी है एक अफ़ते में देखो मैं तुम्हारे सथ क्या चले जा रहा है और यहां पर आभी जाएगा नीचे और वीडियो में भी दिख रहा होगा आपको हाश्टाग स्टॉप विवेक बिंद्रा तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा कि संदीब जी ने आज फिर एक वीडियो पोस्ट की जिसमें उन्होंने बहुत सारी चीजिए आम जनता के लिए कही है और बकाइदा यह काया कि अबिख अनुक्ट विवेक बिंद्रा जी का जो बिजनस है इसको बंद कराएंगे उन्होंने दोस्तों पकाइदा इसकी केक सम खाली है और आम जनता को इस तरह के स्के Μ से बचने के लिए दूर रहने के लिए बिलकुल का है और दोस्तों बकायदा इस वीडियो में अगर आप देखेंगे तो विवेक जो बिंदरा है उनके साथ में जो डॉक्टर विवेक बंदरा लिखाते हैं संदीप मेशन ने उस पे भी सवाल उठा है कि ये विवेक जो डॉक् में फसे हैं वो आए उनको बकायदा मेल करें सारे डॉक्मेंट्स एविडेंस के साथ में और ये विवेक बंदरा को आप सबक सिखा गरेंगे दोस्तों इनकी लड़ाई अब बड़े ही एक गंबिर उस पे दौर पर आ गई है आज विवेक बंदरा जी का भी एक इंट्रू लाइव हुआ है जिसमें विवेक बंदरा ने बकायदा कहा है कि अब अगर संदीब मेश्वरी कोई भी वीडियो पोस्ट करते तो मैं उसको सिर्फ इग्नोर करूंगा मैं उस पे कोई रिप्लाई नी करूंगा और ऐसा कोई मैं चाहता भी नहीं क्योंकि हमारा फोकेस अप इसकी लड़ाई है इस लड़ाई में जहातक मुझे लगता है कुछ ना कुछ ना फाइदा आम जनता का होने वाला है खासों से उन लोगों जरू फाइदा होगा जिन जो लोग इस तरह के स्कैम में बिजनस स्कैम के नाम पर ठगे गए हैं तो दोस्तों देखते आगे और कितने स्कैम हमारे सामने आते विडियो कैसी लगी है आपको इसको लैकर शेयर करना बिल्कुर ना भूलें विडियो के बारे में खास्तों से संधिप मेशवरी और विवेक बिंदरा इन दोनों की बारे में आप क्या सूचते हैं आपको कि या लगता कून सही और गलत अपन कि दुश्मन भी होते हैं अब वो कितने सही हैं कितने गलत हैं यह तो आने वाला समय बताएगा कोन किसको रेल कराता है यह भी समय बताएगा फिलाल आप यह बती यह वीडियो मैं जरूत करें जरूर संधी महेश्वर जोगी इस तरह काम करते ही तो कहते है कि मैं अपने हर सर्वीस तरी में देता हूं उनके वारे में आपके अपनी क्या राय है में कमेंड्स घर नीज़ाएं कर दो